सभी भाई बहनों को मेरा जय हिंद। और आज की मेरी वीडियो है ac के साइज़ के बारे में। और ac से रिलेटेड सभी ऐसी बातें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो आपको कोई भी ac बेचने वाला या ac technician जो आपके यहाँ रिपेयर करने वाला आ रहा है वो नहीं बताएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं ac के साइज़ के बारे में। अगर आप ac खरीदने जा रहे हैं और आप मन बना चुके हैं हमें ac खरीदना है, तो आप पहले अपने ही हिसाब से मेजरमेंट कर सकते हैं कि मेरी विंडो में ac आएगा या नहीं आएगा, या फिर मेरे वॉल पे ac आएगा नहीं आएगा। उसके लिए आपको सिर्फ एक साइज़ की ज़रूरत है। साइज़ से आप डिसाइड कर सकते हैं ac आएगा नहीं आएगा। तो ये है वो साइज़ जो आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। ac की जो चौड़ाई है वो हमारी इंचीज में 26 होती है और mm के हिसाब से 660 mm होती है। उसके बाद चौड़ाई के बाद हमें चाहिए होती है ac की हाइट, ऊंचाई। ये दोनों चीजें ही डिसाइड करेंगी कि ac आपकी जो विंडो है उसमें आएगा या नहीं। तो 26 inch चौड़ाई है और उसके बाद 17 inch ac की हाइट है। और ये दोनों जो मेजरमेंट है ये 1.5 ton और 2 ton ac की सेम होती है। सिर्फ अगर फर्क पड़ता है तो वो डेप्थ पे पड़ता है, गहराई पे, जो ac की आपकी दीवार से या विंडो से जो बाहर निकल जाएगा उस पर। और वो जो गहराई है लगभग 2.5 फुट के करीब होती है और किसी ac में थोड़ी कम होती है, लगभग 2.5 फुट तो सब में रहती है। तो जो हमारी हाइट है वो 17 inch है और जो चौड़ाई है वो 26 inch है। लेकिन एक बात है, ये तो बिल्कुल एक्यूरेट साइज है जो ac का होता है। एक बार इस ग्राफ की तरफ और ध्यान देते हैं। देख रहे हैं कि मैंने जो हाइट थी वो 17.1 इंचेस कर दी है और 26.1 इंचेस कर दी है। मैंने एक एक सूत बढ़ा दिया है, मतलब करीबन चार, चार से तीन, तीन से चार एम एम मैंने बढ़ा दी है। इसका रीज़न ये है कि जब ac हम विंडो में लगाते हैं ना, तो कई बार ac बिल्कुल फिक्स आता है, थोड़ा बहुत टाइट हो जाता है, जिसकी वजह से हमें ac को ठोक ठोक कर लगाना पड़ता है। तो, तो ऐसा ना हो, इसलिए एक सूत फालतू रखनी पड़ती है, हाइट और वेथ दोनों, ऊंचाई भी और चौड़ाई भी। और अगर mm में नाप रहे हो तो करीबन 3 से 4 mm एक्स्ट्रा आपको mm में लेके चलनी है। और जो डेप्थ की बात है वो 26 inch से 30 inch होती है ac की, जो मतलब पीछे की तरफ लेंथ है, डेप्थ है, वो 30 से 26 inch के बीच में होती है, लगभग 2.5 फुट।
और अगर हम बात करें इससे छोटे एसीओ की, ये तो थी 1.5 ton और 2 ton ac की। तो अगर आपका 1 ton या पौन ton ac है, उनकी जो लेंथ, वेथ और हाइट है वो इससे कम है, वो फिलहाल मेरे पास नहीं है उसका मेजरमेंट। और एक जर्नल का जो ac है, वो जर्नल का ac, उसकी जो ये डायमेंशन है वो अलग है। बाकी लगभग सभी एसीओ की जो ये डायमेंशन है सेम है, चाहे वो कैरियर हो, voltas हो, पैनासोनिक हो, गोदरेज हो, वर्लपूल हो, सभी कंपनियों का ये स्टैंडर्ड साइज है 1.5 ton 2 ton का। सभी ac आप आंख मीच के ले सकते हैं ac, आपको यही साइज मिलेगा। पर अगर आप जनरल ac ले रहे हैं तो जनरल ac में आपको साइज का जो विंडो का है वो अलग लेकर चलना पड़ेगा, वो थोड़ा बड़ा है। उसके लिए मैंने बेल आइकन में और एंड स्क्रीन में वीडियो डाली हुई है, आप वहां पर देख सकते हो। और ac से रिलेटेड ऐसे फॉल्ट या ac की ऐसी नॉलेज जो आपको कोई भी ac वाला नहीं बताएगा, जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कोई सवाल है ac से रिलेटेड जो आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको जवाब मिल जाएगा। अब आप अपनी जो रूम की विंडो है उसको नाप कर आप ac परचेज कर लीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं है। ac का साइज आपके पास है। और इसमें आप एक सावधानी रख सकते हैं कि आप in फ्यूचर जनरल के ac के हिसाब से पहले ही एडवांस में बड़ा फ्रेम अगर आप बनवाना चाहते हैं तो उस वीडियो को भी देख लीजिए और उस साइज से आप अपनी विंडो को एडजस्ट करा लीजिए, क्योंकि क्योंकि आपने अगर ये साइज बनवा लिया तो उसमें जनरल का ac नहीं आएगा, बट अगर आपने जनरल का ac के साइज बनवाया तो उसमें पैकिंग लग के ये ac भी आ सकते हैं। तो मेरी सलाह यही है कि आप जनरल का साइज बनवाइए। और अगर आपकी जो विंडो का साइज छब्बीस सत्रह का ही है लगभग और जनरल का ac नहीं आ सकता, तो आप इन्हीं में से कोई ac नापने के बाद परचेज कर लीजिए। इस वीडियो का मकसद सिर्फ इसीलिए है कि आपको ज़्यादा परेशानी ना हो, आप विंडो को नाप कर अपना ac खरीद सकें। तो अब आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी बातों के लिए जिसमें आपको इन सब चीज़ों की नॉलेज मिलती रहे, जो आपके लिए in फ्यूचर ac से रिलेटेड जो नॉलेज है वो आपकी आपके काम आएगी। तो ऐसी नॉलेज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।